हमारे चैनल से जुरने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा अजन्सी सब्सक्राइब करें हम तो वैसे लोगों को याद भी नहीं रखते हम यजीद को अपनी चाहतों में क्यूं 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 रखते हम यजीद को अपनी चाहतों में क् आजकल के पूचहली कंकरी नहीं रखते खूश यार है फिर भी मुठियों में डालर है आजकल के पूचहली कंकरी नहीं रखते असमे हालात इनके बहुत खराब है समझे हालात इनके इतने खराब है कि एक शायद ने कहा था कि तेरे मन्जूम का अई लजदिया मतला वहादी है अदीबे वक्त कहता है तेरा लहजा वहादी है ना जाने किस कदर तकलीफ में गुज़रा हिब लम्हा सफर में पास आकर जब कोई बैठा वहादी है हाला गतने खराब है अमेठी वालो कि परदाश नहीं हुआ तो अब्दुर्रह्मान चिष्टी ने बुरहान पूर से कहा था कि मेराज मुस्तफा का सफर मार मार कर आराम आराम से पढ़ता हूँ मुझे यकीन है अमेठी वालो शेर अगर वाकई आराम से पढ़ लिया जाए तब भी अच्छा ही होता है अब्दुर्रह्मान चिष्टी ने बुरहान पूर से कहा था इनहीं के बारे में कि मेराज मुस्तफा का सफर मार मार कर हैरा है सब खलाओं में सर मार मार कर दौरे सहाबा होता तो ऐ नस्दियों सुनो कर देते कब का सीधा उमर मार मार कर अगर शेर बाकई अच्छा हो गया हो तो जरा एक मर्दबे बोल दे लबबाए क्या रसुल्ला जरा अपने नभी के नाम पर बोल दो या रसुल्ला शायर ने कहा था कि मेराजे मुस्तफा का सफर मार मार कर अगर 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 ये इतने बड़े बेखूफ होता है वहाबी देवबन्ली कि चालिस दिन के चिल्ले पर एक वाबी गया तो दाड़ी की दी फजीलत सुनी कि बीवी ही से कहने लगा दाड़ी रखना सुननत है तो बीवी ने कहा कि बेखूफ दाड़ी तो मर्दों के लिए सुननत है उसने कहा कि कमबख्त कम से कम नियत ही कर ले इतने बड़े बेखुक होते हैं इनके बारे में इनके बारे में एक शायर ने का था देखो भाई फैसला आपके शहर का है अगर बर्जी होगी तो सुनिएगा वरना मुझे छोड़ दीएगा समझे यह आपका शायर है जैसा जैसा जिसके साथ सुनूप कर सकते हैं जैसे कि ने कहा दूसरी शादी तो नहीं करोगे तो उसने कहा पागल तो कुछ भी कर सकता है समझे मैं आप के खरीब बैठता चाहे तो उग्दिन कहेगा तो बोलिएगा इनहीं के बारे में इक शायर ने कहा था कि अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं तुम हाद उसका देखता म मैदाने हच्छ में आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं मैदाने हच्छ में दामन पे पंजतन का कलर मार मार कर जामी भी उनके खास दिवानों में आ गया दामन पे पंजतन का कलर मार मार कर और अबदुरह्मान चिस्टी ने एक बड़ा अच्छा मुखून किया कि दामन पे पंजतन का कुन का पंजतन का अच्छा आजए ये बएगि अगर आपके लिए कोई दिख्कत हो तो सब आजए ये आजाए मैंगमेटी के अफरास से उजादिश करूँगा कि आप फरास चले जाएए उनको दाके बठाती जाएए समझे आप आराम से आप अपना काम करें आराम से उनको देख लीजिए और तरीब बैठा दीजिए समझे आप अगर दिल कहें तो अपने नवी के नाम पर हाथ बढ़ा कर बोल दो या रसुल्लाँ और जराम उची आवाद में बोल दो या रसुल्लाँ मेराजِ مصطفیٰ का सफर मार मार कर हैराह सब खलाओं में सर मार मार कर तवरे सहावा होता तो आए नजदियों सुनो कर देते कप का सीधा उमर मार मार कर अब्दुरह्मान चिश्टी कहते है जाउंगा सुई तह्वा बिना बोले घर से मैं लाओ गे कभ तलक मुझे घर मार मार कर। जाओंगा सूवे तयुआ भी ना बोले घर से मैं लाओ गे कभ तलक मुझे घर मार मार कर। आईए बड़े ही अदब और हितराम के साथ حضور शोईबल ओलिया काणफरंस बामुद अलिया काणफरंस में मैं बड़े ही अदब और हित्राव के साथ लगनोश है की एक बड़ी मौत वरावाद जिसने लगनोश की कोक से निकल कर पूरे मुलके हिंदुस्तान में नातिया जाहिरी के हमाले से चाहे वो हिंदुस्तान के राजिस्तान का इलागा हो चाहे वो बंगाल का इलागा हो चाहे वो बदपर्देश या उस्तरपर्देश का इलागा हो पूरे मुल्के हिंदुस्तान में अपनी नापिया शायरी के हमाले से जितने अपनी एकलेक्शनात बनाई है दुनिया उसे पता नहीं क्यों खारी अप्तुर्मान जामी कराव देती है मैं उस शक्त को आपके हमाले कर रहा हूँ कि दिल मुनवर की दिये रुख आइना कर ली दिये उनके दर पे सर जुगा के कड़ बढ़ा कर ली दिये नाक के अचार भी भर देते हैं जख्मे हया इसमे शक है आपको तो तक तज्रबा कर देते हैं चेरा देखेंगे इंशालला आपके तब्यत बाखबा हुजाएं मैं मतला परता हूँ अपने मुर्शित का मलाय जख्रमे दर एक मर्दबा और कह दी या रसुल आप दाजी फुरिटते तेमा भाई या थोड़ा सही कर दो बहुत है गरीब आदमी है जिसम के अदवार से भी साहर हो जो किया वार हो कि विलाभा पसेर ज़ींग हो उसक्राइठर तकर दीए अधिशिम अधिवर मतल्याय चेशंबूर पर बाखिए और करा शालूद जरनी यहाँ यह अधिंव स्यवतुनमें वैज्टमाल में ओक्जिन धरता है यह अएध्बाउटमामे मतला परता है मतला परता हूं मराइजा करें जुम कर कहे लिए या रसुले ला ये कलाम कब लिखा है सरकार काजुश चरिया ने जानते हैं ये बादरत मदीना श्रीफ मक्य श्रीफ के श्रीफ ले गए मदीने श्रीफ सरकार ताजुश चरिया नहीं जा पाए तो जद्धा एर्पोर्ट पर रुजूर ताजुश चरिया ने इस कलाम को लिखा था आशिके रसूल थे तो दिल में तड़ब क्या थी मतला सुनेंगे इन्शालला मुझा आ जाएगा दागे फुर्गते तर्वा दागे फुर्गते तर्वा गल्ब मुझमे जाता बोले मैं आप क्या करने है आए जलसे में नाथ सुनने के बाद क्या कहा जाता तो जबादे एक मर्दबा आथों कुछा कर कहने तर्वा दागे फुर्गते तर्वा कल्ब मुझमे जाता दागे फुर्गते तर्वा कल्ब मुझमे जाता दागे फुर्गते तर्वा काशिकों बादे खज्रा देखने को में जा काशिकों बादे खज्रा देखने को में जाता काशिकों बादे खज्रा देखने को में जाता देखने को बादे खज्रा उनके आस्ता आने पर मेरा दम लिकर जाता उनके आस्ता आने पर मेरा दम लिकर जाता उनके आस्ता आने पर उनके आस्ता आने के खाक्मे में मिल जाता नारे आस्ता आने इसालत नारे इसालत उनके आस्ता आने के खाक्मे में मिल जाता उनके आस्ता आने के सरकार ताजर सरिया का कलाम है यह खाक्मे में इस शियर को फिर से पर दिया जाती है सुरेंगे जरा आतों को उठाकर कैदें या रसुल्ला दम मेरा निकल जाता उनके आस्ता आने पर दम मेरा निकल जाता उनके आस्ता आने पर उनके आस्ता आने के हाक में मने जाता उनके आस्ता आने के खाक में मने जाता उनके आस्ता आने जो खुशे पड़ो लेकि उससे पहले नात का मतला परता हूँ पहली बार इस कलाम को पढ़ने की कोशिश करना हूँ बड़े वह मोगा मुशाइद इजाद साब तबला की दौाओं का तारिफ खलो मैं एक राम की मौपतों का मैं अहुंद लिल्ला बहुत इतराम करता हूँ और अगर ये मौपतों से नावास देंगे तो मेरा काम हो जाएगा है के नहां तो कुछा कर कहते ही जाद सुनिल्ला प्यास की शेहते पे जब शरीवत का प्याना आ गया समात करें किसम पुड़ागी एक एक शेहते इतना अच्छा है इस नात का शेहते ही अच्छा होता है लेकिन कोई कोई शेहते के अध़ागी से बहुत अच्छा होता है प्यास की शेहते जब शर्बत का प्याना गया शर्बत का प्याना गया प्यास के शिदत में जब शे बत का प्याना आ गया के सामने हज़रते सामने हाँ सामने हज़रते अली अस्वर का छेहा सामने हज़रते अली अस्वर का छेहरा गया सामने हज़रते अली अस्वर का छेहरा गया सांवनी हस्थरत MRI अंर्स पर कचिरा गया जब प्यास लगा करें तो करिवला शृरीफ को याद किया करिए क्या। जब प्यास लगा करें जिराएक मरतबकं प्युक्तर जानिसारों के नाम पर हाथों को उठा कर कहें दें या रसुलिल्ला शेयर को ताम लाया करें कि कि फिकर की फिकर की परवाज का आलम न मुझे से पूछे आलम न मुझे से पूछे आलम न मुझसे पूछिये फिक्र की परवाद का आलम न मुझसे पूछिये जब आखे वे जब आखे बर्द की मकाम अदीना आ गया जब आखे वे जब आखे वे जब आखे बर्द की मकाम अदीना गया अभी दूसरे राउंड में इंशालला जब उदूर मस्गूद मिल्लत की आमद हो जाएगी तो वो कलाम सलाओंगा इंशालला जो सुलापूर में पड़ाता है जिसके लिए मुझे बलाया गया है मिक्तार में ने कहा तक उसके लाम को पढ़ना है जब हज़रत तश्यूर फर्माओंगे तब मैं पढ़ूंगा इंशालला जाला एक शेर और माइकराम की खिदम बोसी करते हुए जूंकर हाँतों को उठाकर कह दें जार रसुलिल्ला के सामने हज़रत अलिया से घर का चेहरा गया हज़रत जिबरील का पर भी वहां पहुचा नहीं हज़रत जिबरील का पर भी वहां पहुचा नहीं हज़रत जिबरील का पर भी वहां पहुचा नहीं जिस जगा हो कर मेरे आखा का तल्वा आगया जिस जगा हो कर मेरे आखा का तल्वा यारस जगा जिस जगा हो कर मेरे आखा का तल्वा आखा का तल्वा गया अच्छा लोग सोच रहे होंगे कि नोट बंदी हो गई हो गई सब कुछ हो गया मगर ये डेरा में पैसे ही भी खत्म हो रहा क्या बात उनको बता दीजे कि घर में जो पर्चमे अबास सजा देते हैं फुल्द से जापरे तयार दौा देते हैं इतनी दौलत भी कहा तेरे सदाने में यदीद जितनी शभीर के दीवानी लुगा रेते हैं अच्छा अच्छा ये वो आज उल्मा एकरान ने डेरा में डेरा जमाया है मुषाहित बाए के तो कोई जवाब यही है लुगा रेते हैं मैं दुस्तान में और मुल्क में चंद खुद्वाइ को बहुत जादा मुखबत करता हैं उनने से एक बनाम भाई मुठरम मुछाइद असाथ को विल्हाहित जापता है और जब मौत हो तो इसी मसलख पर हो, अल्हम्म्हें लिए, है के लिए, मौबतों से कहे दें, आमी, मैं शेर पर साम लाइजा करें, जुमकर कहे दें, या रसुलिल्ल्ला जिस जगर होकर मेरे आखा का तल्वा आ गया, एक्षे, खुशाइद भाई, एक्षे, उस इला तेर से वाबी, तुम दबा कर चल दिये, उस इला तेर से वाबी, तुम दबा कर चल दिये, आ गुम दबा कर चल दिये, जिसे लाके में मेरा ता जो शरीया जिसे लाके में मेरा ता जो शरीया जिसे लाके मेरा जो शरीया गया कबर में अख्तर की सूरत देखे कर बोले मलके कबर में अख्तर की सूरत देखे कर बोले मलके हाँ हाँ बोले मलके अख्तर की सूरत देखे कर बोले मलके बाप जैनते बाप जैनते बाप जैनते खोल दो आका कशेदा आ गया बाप जन्नते खोल दो आ का कशेदा आ गया चाज ताज उस्ठैया ताज उस्छान उस्ठैया जन्दा बाप सर्कार शौहिव अले इर्रेमत विज्ङम के नाम से इस मयिफल पंगा देए ना बए नस भी पता को पता है किस को नाम से भी रख्टी गई तो हाँ तुबआ कर बता है सरा किपने लोग जानते हैं अच्छा बेराल नहीं पता तो मैं शेयर पता हूं जान लिएगा इन्शालला ताला सरकार शॉइब लौलिया सरकार यार अलिया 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 की बारगाह में जब ब्राओं श्रीफ लुग जाते हैं तो एक मतला पढ़ देता हूं उसको याद कर लीजेगा और इसको पढ़ते हूं जाईए कब राओं श्रीफ लूग जाईए कब राओं श्रीफ लूग जाता हूं है काम बहुत जाता है या रली हादित हुवे है इसलिए पी माया रली या फिदे खुमे है इसलिए आ इट खुमे है इसलिए पी माया रली दारुशिफा है आपका दर्बार अलिए उसको नफैदे आपका मिल पाएगा कभी जो मसलके रजा कह गदार यार अलिए जो मसलके रजा कह गदार यार अलिए आपका गदार अलिए आपका अलिए आपका गदार अलिए उन पर नवा जिशात की परसा कीजिए उन पर नवा जिशात की परसा कीजिए अखतर लदा के जो है वफादा यार अलिए मक्तासूले मौबतों के साथ कहती यार शुलदा जामी जो लेके आया है तो थो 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 थूर गदार अलिए हमारे चैनल से जुरने के लिए यूटूब पर लिम्रा अजनसी सब्सक्राइब करें